ठीक है? तो ये lecture number three resonanating structure का रेजोनेंस का लेक्चर नंबर थ्री मैं आज स्टार्ट कर रहा हूँ जी। पहले वाले में बताया थे हमने कि रेजोनेंस क्या होती है, किस प्रकार से आप निकालते हैं, उसका डिफिनेशन क्या बनेगा, ठीक है। और सेकंड में बताया थे आपको एग्जाम्पल, एग्जाम्पल हुआ था सेकंड वाले में। हेलो, हाँ जी हाँ जी,
हेलो। हाँ सर, फिर से चालू किया था क्या क्लास?
क्लास कोई आ नहीं पाएगा, बंद कर दिए।
मतलब आप बोले कि नहीं आती सर, हम तो रोज आते हैं।
<laughs> आ रहे हैं हमसे कक्षा ग्यारह का है।
अच्छा ठीक है।
देखो जी, एग्जाम्पल नंबर थ्री। अब हम लोग यहाँ पर फिर से सीखेंगे कि रेजोनेंस क्या होता है कुछ अन्य संरचनाओं के माध्यम से, ठीक है। कुछ अन्य संरचनाओं के माध्यम से फिर से सीखा जाएगा रेजोनेंस क्या चीज होती है। सब लोग आ गए हैं इस समय, रिया भी आ गई है। रिया मानना पड़ेगा जी, समझ गए कि आप पढ़ने वाले हैं। देखिए रेजोनेंस की बात मैं करता हूं एग्जाम्पल नंबर थर्ड को लेकर के। अब यहां पर कुछ नई बातें सीखेंगे आप। यदि मैं ये कहूं कि आपके पास है बेंजीन का रिंग और यहां पर है C H two minus charge, है ना, C H two minus charge, और इसका आपको resonanating structure बनाना है, resonanating structure बनाना है। तो आप नहीं कैसे बनाओगे, सुनो ध्यान से देखिए किस प्रकार से बनाएंगे resonanating structure. थोड़ा सा लेंदी है, आपको बोरिंग लग सकता है, लेकिन बो-, बोरिंग से डरिए मत आप। सी एच टू माइनस है, एक डबल बॉन्ड यहाँ पर, एक डबल बॉन्ड यहाँ पर, एक डबल बॉन्ड यहाँ पर, ये पहला संरचना है। सेकेंड, सेकेंड में आपको क्या करना है, आप सी एच टू बस इतना छाप लीजिए। अभी बॉन्ड को तोड़ा जाएगा फिर जोड़ा जाएगा, ठीक है, तब डबल बॉन्ड लगाएंगे आप। फिर यहाँ पर सी एच टू उतार लीजिए। फिर नेक्स्ट आप इस प्रकार से बेंजीन का रिंग बना लो और यहाँ पर सी एच टू फिर से उतार लीजिए। नेक्स्ट आप बेंजीन का रिंग केवल बना लीजिए और सी एच टू यहाँ पर ऐसे छाप लेंगे। अब क्या करना आपको, आप इस बॉन्ड को तोड़िए। अब ध्यान रखना कि माइनस है कि प्लस है। अगर माइनस है, ठीक है जी, एक पहला पॉइंट है माइनस वाला। अगर माइनस, अगर निगेटिव रहेगा तो हमेशा जो बॉन्ड होता है निगेटिव साइड के विपरीत टूटता है।
निगेटिव के विपरीत। देखो बाहर, इधर नहीं तोड़ नहीं पाएँगे आप, कभी भी ऐसे तोड़ नहीं सकते हो, हमेशा निगेटिव के विपरीत तोड़ना पड़ता है। क्यों? जिससे यहाँ पर माइनस और यहाँ पर प्लस आए, यहाँ पर माइनस और यहाँ पर प्लस आए, ठीक है, हो गया। सुनो क्या होगा फिर, अब ये माइनस तो माइनस है, अब ये प्लस और ये माइनस बांड बन जाएँगे, यहाँ पर बन जाएगा एक नया बांड, ठीक है। ये माइनस तो माइनस है, लेकिन ये प्लस और ये माइनस बांड बन जाएगा, ठीक है जी। अब सुनो क्या होगा, अपने पास पहले से कहाँ कहाँ बचा हुआ है, एक यहाँ बचा हुआ है और एक यहाँ बचा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे आप, इस बांड को तोड़ेंगे यहाँ पर, इधर आएगा प्लस और यहाँ पर आएगा माइनस। अब सुनो, माइनस चार्ज यहाँ पर आ गया, अब ये प्लस और ये माइनस बांड बन जाएगा, ठीक है जी, ऐसे। और डबल बांड अपने पास एक यहाँ पर है, बना हुआ है। अब क्या है, अब बचा कौन, अभी अपने पास एक पुराना डबल बांड यहाँ पर बचा हुआ है। अब क्या करेंगे आप नेक्स्ट, उसी क्रम में आप बांड को फिर तोड़ेंगे, इधर आएगा प्लस और यहाँ पर आएगा माइनस। एक डबल बांड यहाँ पर बना हुआ है, एक डबल बांड यहाँ पर नया बना है। अब जब बांड को तोड़ेंगे तो माइनस यहाँ पर आ जाएगा और प्लस माइनस यहाँ पर बांड बन जाएँगे, ठीक है जी। अब माइनस यहाँ पर शिफ्ट हो गया है कि नहीं। अब क्या करोगे, अब जो डबल बांड आप बनाए थे ना, आप इसको तोड़ दो ऐसे, इधर आ जाएगा माइनस और यहाँ पर नीचवा आ जाएगा प्लस, तो डबल बांड एक यहाँ पर बनेगा, डबल बांड एक यहाँ बनेगा और प्लस माइनस फिर से ये बांड बन जाएगा और यहाँ पर माइनस आ जाएगा। ये था resonanating structure, किसके लिए, इस सिस्टम के लिए, माइनस नेगेटिव चार्ज के लिए, है ना। डबल यहाँ पर सिंगल बांड था, लेकिन डबल बांड है, डबल बांड है, डबल बांड है, डबल बांड, फिर सिंगल बांड है, है कि नहीं। कैसे आया, रेजोनेंस की वजह से। ये डबल बांड उठ करके यहाँ से यहाँ हो गया, ये यहाँ से यहाँ हो गया, ये यहाँ से यहाँ हो गया। देखो ये वाला यहाँ पर आ गया, देखो यहाँ पर, यहाँ पर मिलाइए लास्ट वाले में, ये उठ करके यहाँ से यहाँ पर शिफ्ट हो गया। देखो ये डबल बांड जो यहाँ पर था ना, इधर आ गया, देखो यहाँ पर, ठीक है जी। तो कुल मिलाकर के इस वाले कंपाउंड में पांच, पांच resonanating structure बनेंगे, पांच resonanating structure बनेंगे इस वाले कंपाउंड्स में, पांच resonanating structure बनेंगे, ठीक है जी। अब अगर मैं पूरे को मिक्स करूं, अगर मैं पूरे को मिक्स करूं, ध्यान देना, आप क्या कर सकते हो, आप इसको लिख सकते हैं बेंजीन का रिंग इस प्रकार से, और यहाँ पर सिंगल बॉन्ड सी एच टू है, है ना। अब माइनस चार्ज यहाँ पर है, यहाँ पर है, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, है कि नहीं। तो माइनस चार्ज तो हर जगह हो सकता है, और प्लस चार्ज एक यहाँ पर, एक यहाँ पर है, और माइनस चार्ज यहाँ पर भी है। तो आप इसको दिखा सकते हो कि पूरे रिंग पर, पूरे रिंग पर आंशिक माइनस आवेश आ रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, और आंशिक माइनस आवेश यहाँ पर भी आ रहा है। ठीक है जी। अब जब आप इसको इस प्रकार से दिखाएंगे, जब आप इसको इस प्रकार से दिखाओगे, देखो जी कहीं कहीं पर आप इसको कट कर दीजिए लाइन को, देखो मैं बता रहा हूँ फिर से आपको बढ़िया से, आप दिखा सकते हो इसको इस प्रकार से कि माइनस चार्ज जो है गया है कोने कोने पर, तो आप इसको दिखा दो माइनस कि यहाँ पर, यहाँ पर तीन जगह माइनस है और एक यहाँ पर माइनस है। अब इस संरचना को बोलेंगे रेजोनेंस हाइब्रिड, इसको बोलेंगे रेजोनेंस हाइब्रिड, रेजोनेंस हाइब्रिड। और आपसे बोला जाए कि इन पांचों में से सबसे ज्यादा स्थायी कौन है? कोई नहीं, कोई नहीं, सब सेम है। सबसे ज्यादा अस्थायी होता है रेजोनेंस हाइब्रिड वाला कंपाउंड, चाहे जिसका हो, रेजोनेंस हाइब्रिड वाला कंपाउंड सबसे ज्यादा स्थायी माना जाता है। नोट करिए, कंफर्म हो गया। तो नेगेटिव चार्ज अगर रहेगा तो उसके विपरीत बांड टूटेगा, जिससे प्लस माइनस के बीच में बांड बन सके। अगर आप इसको यहाँ पर तोड़ोगे तो माइनस माइनस में रिपल्सन फोर्स लगेगा, मालूम चला कि सी एच टू ही टूट निकल गया बाहर। इसलिए कभी भी उल्टा नहीं तोड़ना आपको, हमेशा सीधा तोड़ना है। सर स्क्रीन नहीं दिख रहा है क्यों? चलो मैं क्यों का जवाब दूंगा, पहले वीडियो को।